Hello friends, welcome to Kittu dream house. Friends, आप ये देख रहे हो वाइट सीमेंट के फाइव के जी के पॉच में मैंने ये मधुमालती का प्लांट कटिंग करके ऐसे ही रख दिया था। बिल्कुल सूख गया था, बट मैं इसमें पानी देती रही और अपने आप ही हरा हो गया। ये फरवरी मार्च का महीना बहुत अच्छा होता है, सूखे प्लांट भी हरे हो जाते हैं। और ये मैंने इसी टब में जिसमें मैंने करेले लगाए थे पिछले साल, अभी भी लगाऊंगी, आपको वीडियो इसी के ऊपर दिखा रही हूँ कि मैंने इसमें करेले ट्रांसप्लांट करने हैं। सेंटर में इसमें ये चुगने का प्लांट है। और यहाँ पे जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये इस ड्रम में, इसमें भिंडी वगैरह मैंने ऐसी सीड डाल दिए थे। और ये चप्पन कद्दू का है और ये वाला फिर से चुगनी का है। चुगनी के और चप्पन कद्दू के प्लांट की सेप एकदम से इक्वल सी होती है, बस लीफ में थोड़ा सा फ़र्क होता है। ये भी चुगनी का है। इसकी पहचान करनी होती है, चुगनी का प्लांट के लीफ जो है चिकने होते हैं थोड़े से और कद्दू के, चप्पन कद्दू के कद्दू के जैसे ही होते हैं। और ये वाले जो मैंने प्लांट आपको ग्रो करके दिखाए थे लड्डू के डिब्बे में और तसले में, और ये दूसरे वाला लड्डू का डिब्बा और एक बड़े वाला डिब्बा था। बड़े वाले डिब्बे में मैंने ज़्यादातर घिया कद्दू के लगाए थे, मैंने आपसे शेयर किए थे जब मैंने ग्रो किया था। और ये सारे करेले के हैं और एकदम से बेलें सी बन गई हैं। इन्हें हम ट्रांसप्लांट कर दें क्योंकि यार नीचे जगह नहीं मिल रही इनको, अभी तो ये काफ़ी हेल्दी हैं। और यहाँ पे काली तोरी के भी हैं जो मैं गेट के बाहर लगाऊंगी। और यहाँ पे मैं मिट्टी डाल रही हूँ ये सुबह सुबह सवेरे जैसे मॉर्निंग के टाइम मैं इसमें जो लीफ है ये मटर के डाले हुए इनको कवर कर दिया था। और अब मैं शाम को देखिए इनमें ट्रांसप्लांट करूँगी ये करेले की बेलें, और काफ़ी इजी उठ जाती हैं। ये देखिए मैं उठाकर आपको दिखाती हूँ। कोई ज़रूरी नहीं है कि सीड ग्रो करने के लिए हमें सीड ट्रे चाहिए, और किसी भी आप वेस्ट डिब्बे वगैरह में ग्रो कर दें। और ये जो गत्ते का डिब्बा है इसमें बहुत जल्दी ग्रो हो जाते हैं और बाद में जो डिब्बा गल जाता है उसे हम अपने गमले में, ग्रो बैग में भर सकते हैं, किचन वेस्ट में डाल सकते हैं। चुगनी का प्लांट काफ़ी हेल्दी हो रहा है, इसमें काफ़ी अच्छी कलियां सी बनी हुई हैं। और चुगनी का प्लांट ज़रूर शामिल करें अपनी गार्डन में। इसकी जो है सुंदरता भी काफ़ी अच्छी है, मतलब एकदम से भर जाता है प्लांट, काफ़ी हेल्दी होता है। गमला या ग्रो बैग जिसमें भी आपने लगाए वो एकदम से भर से जाते हैं। इसकी जड़ें देखिए, अगर मैं इसे वन वीक पहले बदल देती, मतलब ट्रांसप्लांट कर देती, तो अभी तक ये ऊपर चढ़ी होती बेलें। मैं थोड़ा लेट हो गई हूँ फ्रेंड्स, मैं कुछ बिजी चल रही हूँ आजकल, जैसे सत्संग घर में सेवा चल रही है, पूरा दिन तो सत्संग घर में ही निकल जाता है और बस टाइम ही नहीं लग रहा वीडियो बनाने का। और ये मैंने जैसे वीक पहले की शूटिंग ली हुई है और थोड़ी सी शूटिंग आपको लास्ट में दिखाऊँगी, वीक का रिज़ल्ट दिखाऊँगी आपको। और जब भी फ्रेंड्स आप ट्रांसप्लांट करते हैं ये वेजिटेबल की ये हो, चाहे कोई फ्रूट का हो, प्लांट हो या बेल्स वगैरह कुछ भी हो, जब भी आप ट्रांसप्लांट करें शाम को करें, जैसे कि दिन छिपने से वाला है, या फिर पाँच एक बजे भी आप कर सकते हैं। इन पे धूप नहीं लगनी चाहिए तुरंत जब हम इन्हें ट्रांसप्लांट करते हैं, नहीं तो ये थोड़ा सा ना हो जाता है कि मुरझा सी जाते हैं, शॉर्ट में आ जाते हैं, इसलिए इन्हें शाम को ही ट्रांसप्लांट करें। तो देखिए हम इसके इर्द गिर्द लगा रहे हैं करेले की बेल्स और काफ़ी इजी हम इन्हें उठा लेते हैं। जैसे मैंने टू की टू उठा ली, इनमें से अलग अलग कर दें एक एक और ऐसे लगा दें। और ये जो डिब्बा है इसे हमें संभालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे इसमें से मैंने सारे सीड उठा लिए हैं, देखिए कुछ लास्ट में लगाए थे, कुछ दो चार मैंने, वो भी हो गए हैं। और ये देखिए कितने अच्छे हमें करेले के इसमें से पौध मिल गई है और कितने अच्छे से इसमें लगा दिया है टब में। और इस डिब्बे को अब हम डालेंगे या फिर किसी ग्रो बैग में या किसी किचन वेस्ट में। ये देखिए एकदम से गल गया है। ये खाद ही बनता है फ्रेंड्स, इसे आप ये ना सोचें कि ये गत्ता ही रहेगा। और ये देखिए इसमें पॉलीथीन था कुछ अंदर लगा हुआ थोड़ा सा, जो डिब्बे में, मिठाई के डिब्बे में होता है ऑलरेडी। तो मैंने एक्स्ट्रा से इसमें कोई पॉलीथीन नहीं चढ़ाया क्योंकि बस हमें सीड पौध चाहिए थी। पंद्रह से बीस दिन में हमें पौध मिल जाती है और ज़्यादा से ज़्यादा इसे बीस दिन इसमें रख सकते हैं आप, क्योंकि इन्हें जगह चाहिए होती है फिर बढ़ने के लिए। अगर ट्रांसप्लांट नहीं करेंगे तो ये इतने के इतने रह जाएँगे और कुछ समय पाके सूख जाते हैं। तो 20 या 22 दिन के अंदर अंदर इन्हें ट्रांसप्लांट कर दें। तो देखिए मैंने इसके इर्द गिर्द लगा दिया है ऐसे सारे करेले के सीड। और अगर मुझे लगेगा कि ये घने हो गए हैं तो मैं बाद में इनमें से कुछ उठा भी दूँगी करेले की बेल्स। और जो बीच में चुगनी का प्लांट है ये भी काफ़ी अच्छा चलता रहेगा, बेलें भी एक साइड में चलती रहेंगी। और एक टब ही तो है, तो देखिए मैंने इसमें कितने सारे लगा दिए हैं, कम से कम सात आठ मैंने बेल लगा दी इसमें ये करेले की। बट उठाऊँगी इनमें से एक दो, बस पाँच छः बहुत हैं इसमें। ये छोटे वाली जो हैं ये मैं बाद में उठा लूँगी, जैसे थोड़ी सी बढ़ेंगी तो इन्हें कहीं और लगा दूँगी। और दूसरे वाला जो डिब्बा अभी है बेल्स का, जो पौध का, करेले की बेल्स का, उन्हें भी मैं कहीं इधर उधर जैसे थर्माकोल के बॉक्सेस हैं काफ़ी गहरे हैं, उनमें लगा दूँगी जहाँ पे मुझे लगेगा थोड़ी सी जगह है। इस तरीके से हम देख के अपनी गार्डन में अपने आप ही पता होता है कहाँ पे हमें जगह मिल रही है, कहाँ पे लगाना है।
और पहले से कुछ लगा हो उसमें लगा सकते हैं आप आराम से। बस ध्यान रहे शाम को ही ट्रांसप्लांट करना है हमने, दिन में नहीं करना। कई फ्रेंड्स कहते हैं हमने सुबह ही किए थे, धूप नहीं थी उस टाइम, लेकिन फ्रेंड्स सारे दिन की धूप तो लग गई ना उसको, फिर वो शॉर्ट में आ जाते हैं, वो मर सी जाते हैं, फिर चलते नहीं हैं। चल भी जाते हैं कहीं पर टाइम लगता है उनको चलने में। तो यहाँ पे हमने जैसे पहले से ही मैंने यहाँ पे अमरूद की एक लंबी सी स्टिक लगा रखी है, उस पर चढ़ा दिया देखिए कितने अच्छे से। और यहाँ पे मैं ये सरिया गाड़ रही हूँ, ये भी तीन फीट का है। और इधर उधर हम इसमें डंडे लगा देंगे, मैं आपको दिखाती हूँ। कुछ उठा देंगे, कुछ लगे रहेंगे, थोड़ा बहुत हमने बस देखना होता है थोड़ा कि ये डंडा यहाँ पे ठीक है या नहीं। तो बस इस तरीके से आप अपनी गार्डन में काम करते रहें, अपने शरीर स्वस्थ रखें, अपने शौक़ पूरे करें और ऑर्गेनिक वेजिटेबल हार्वेस्ट करें। और अभी तो हम इन्हें मेहनत कर रहे हैं लगाने की, लेकिन जब इस पे से करेले हार्वेस्ट करते हैं फ्रेंड्स, इतना मज़ा आता है। एक तो हमें आ, कोई टेंशन नहीं होती किसी तरह की, जो टेंशन में रहते हैं वो फ्रेंड्स तो ज़रूर गार्डनिंग करें, क्योंकि गार्डनिंग करने में हमें जो ये प्लांट लगाते हैं इनके साथ हमें बहुत प्यार हो जाता है, मोह हो जाता है। बार बार इन्हें देखते हैं, चल रहा है, कितना चल रहा है, कितनी अच्छी स्पीड से इसकी ग्रोथ हो रही है, कैसे उसमें जब फ्लावरिंग फ्रूटिंग आती है बहुत खुशी होती है। ये डंडे मैंने इर्द गिर्द इसके कहीं लगा देने, कहीं से उठा दूंगी, कहीं पे लगा दूंगी, ऐसा कुछ करूंगी। देख रही हूँ जहाँ पे अभी गाड़ रही हूँ, क्योंकि अभी मैंने इन्हें लगाया है, इनकी जड़ों को जो है नुकसान नहीं होगा। अगर हम बाद में लगाते हैं, जैसे ये बड़े हो गए, फिर इनकी जड़ें अगर डंडे के साथ दब जाती हैं तो वो कुछ टूट जाती हैं और वो प्लांट सूखने का डर होता है। तो देखिए मैंने ये लगा दिए हैं, अब दिखाती हूँ आपको आगे नेक्स्ट वीक का
रिजल्ट। आप देखिए कितना सुंदर लग रहा है, एकदम से पूरा टब कवर कर लिया, इतना बड़ा टब है। और ये देखिए इसमें चुगनी भी आ गई है, देखिए जिसे लंबे लंबे जो कद्दू होते हैं तोरी के जैसे। और ये बेल्स देखिए कितनी अच्छी बन गई हैं, ये देखिए इसको ऐसे हमने चढ़ा देना है डंडों पे और ये चढ़ी हुई है। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें दोस्तों को, रिश्तेदारों को।